नमस्कार दोस्तों, इस एपिसोड में आपका स्वागत है। इस बार हम एक अलग उपकरण के बारे में बात करने वाले हैं, जिसका नाम है डिस्क प्लाव। वैसे तो इसके नाम सही प्रतीत होता है कि इसमें डिस्क का उपियोग किया जाता है। और ज़्यादा तर डिस्क प्लाव का उपियोग तब किया जाता है जब आपके खेत में पुरानी फसलों के आउशेश काफी रह गये हों। तो आईए जानते हैं। आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं डिस्क प्लाव के बारे में। इसकी बनावट कैसी है, खेत में इसकी क्या-क्या सेटिंग करनी पड़ती है और इसके फायदे क्या है। जैसी कि आप देख सकते हैं कि डिस्क प्लाव की फ्रेम काफी मजबूत होती है और इसी मजबूत फ्रेम पर लगी होती है डिस्क। यही disc मिट्टी को अच्छे तरीके से तोड़ती है और साथ साथ पलट भी देती है और इसी disc के कारण इसे कहा जाता है disc plow इन disc के पीछे लगा होता है एक guide wheel ये guide wheel disc plow को सीधी लाइन में चलाने में मदद करता है इस पर लगे हुए reversible arm और hydraulic cylinder की मदद से driver आसानी से disc की दिशा को बदल सकता है यानि reversible plow की तरह भी disc plow का इस्तमाल करके समय की बचद कर सकता है इन disc और guide wheel पर लगा होता है scraper यह scraper इन पर चिपकी हुई मिट्टी को आसानी से निकाल देता है आई आप जानते हैं disc plow की settings के बारे में जैसे कि tilt angle, disc angle, guide wheel की setting जो आप अलग-अलग मिट्टी के प्रकार के हिसाब से set कर सकते हो जैसे कि आप देख सकते हैं कि disc plow की disc जमीन से खड़ी दिशा में सीधी न होकर थोड़ी तिर्ची होती है और इसी angle को disc का tilt angle कहा जाता है tilt angle जितना कम होगा उतनी जादा plow की गहरा ही मिलेगी और जादा तर plow में tilt angle हमेशा fix रहता है दूसरी setting होती है disc angle की disc angle याने tractor की सीधी दिशा में बना हुआ disc का angle इसे आप मिट्टी के प्रकार के हिसाब से set कर सकते हो सादर मिट्टी के लिए इसे आप 48 degree अगर मिट्टी कठोर है तो इसे आप 52 degree पर set कर सकते हो कि तीसरी और सबसे जरूरी setting है guide wheel की जैसे कि मैंने पहले भी बताया कि guide wheel plow को सीधी दिशा में चलाने में मदद करता है अगर आपका tractor plow चलाते समय एक साइड में खीच रहा है तो इस setting को करना बहुत जरूरी है आम तोर पर guide wheel को disc से आदा इंच नीचे रखा जाता है अगर मिट्टी नरम है तो इसे आप आदा इंच से थोड़ा सा कम अगर मिट्टी कठोर है तो इसे आप आदा इंच से थोड़ा सा जादा रख सकते हो इसी तरह आप guide wheel की angle को भी set कर सकते हो नरम मिट्टी में इसे आप कम और कठोर मिट्टे में इस angle को आप जादा रख सकते हो अब जानते हैं डिस्क प्लॉव का इस्तमाल आप किस प्रकार के जमीन में कर सकते हैं और इसके फाइदे क्या हैं डिस्क प्लॉव का इस्तमाल आप हर प्रकार के जमीन में कर सकते हैं लेकिन ऐसी जमीन जहां पर पत्थर या घास या पिछले फसल के आउसेज बहुत ज़्या प्लॉइंग के लिए डिस्क प्लॉव का इस्तमाल करने से मिट्टी अच्छे तरीके से बारिक होती है यानि मिट्टी के बड़े-बड़े धेले नहीं बनते और साथी साथ ये खेत को अच्छे तरीके से लेवल भी करता है जिसके परिनाम सुरूप, सेकंडरी टिलेज के दोरान रोट्री टिलर को दो बार चलाने के बजाए एक ही बार चलाने से खेत अच्छे तरीके से तयार हो सकता है यानि आपके समय और डीजल की बचद भी होती है तो देखा दोस्तों कैसे डिस्पलाओ की मदद से आप जुताई बिलकुल आसानी से कर सकते हैं तो मुझे यकीन है यह एपिसोड आपको बहुत पसंद आया होगा